बच्चों कच्छाबारा नागरिक सास की कच्छा में मैं सैलें चोधरी प्रवक्ता पटेल अस्वारक इंटर कालेज पटेल नगर हधर गोरपूर आपका स्वाप्त बच्चों आज हम खंडखा श्वतंत्र भारत में राजनीत नामर पुस्तक के अध्याय छे लोगतांत्रिक व्यवस्था के संकत अध्याय को पढ़ेंगे बच्चों इस अध्याय को हम दो भागों में अध्याय करेंगे पहले भाग में हम पढ़ेंगे आपाक काल की प्रिष्टपूर के कारण आपाक काल की घूष्टा वा आपाक काल की प्रिष्टपूर करेंगे आउसेस भाग हम भाग दो में अध्याय करेंगे बच्चों शुरवार करते हैं आपाक काल की प्रिष्टपूम्वा कारण से जैसा आप जानते हैं बच्चों भारत में 1947 से लेकर लोगतांत्रिक प्रिक्रियार लोगतांत्रिक सरकारे रही मजबूर सरकारे रही लेकिन 1970 के बाद जो एक दलिये दौर चल लहा था उसमें परिवास्ता नाना चाल लुए कई कारण थे जिसका अध्यन आपने पिछले अध्याय में किया लेकिन वे महत्तुपूर कोंसी कारण बने आपकार की प्रिष्ट भूम में उनकारणों को खोजना होगा हमें जैसे किसी कारी के पीछे कोई कारण होता है उसी तरह जो 1975 में आपका कारण लगा उसके पीछे भी कुछ कारण थे उसकी प्रिष्ट भूम ऐसे नहीं तया पहला क्या था आर्थिक संदार्भों की बात की जाए बच्चों आर्थिक इससित तो पहले से खराब चलिया रही थी भारत में लगाता 62-65 के उत्थ फिर एकहत्तर के उत्थ बीच में उनिस सो साथ ठासर का भीचला का विश्व में बढ़ती हुई पेट्रोलियम मुद्पादों की मूल्यों में दुबहुत्री हुई उसकी कार्ण हमारी यार्थी किस्चित कम्जूर कि बेरोजगारी बढ़ी मुद्पाद्राइश्वित की दर बढ़ी जगा जगा है आंदोलन वे इस आर्थिक जुब कठनाई का दौर था कि इसमें भुखबरी गरीबी बेरोजगारी ये सब बढ़े कि जिससे जब ब्यक्ति भूखा होता है तो आंदोलन की तरह को अगर्शाथ होता है कि बच्चों इसके अलमा गुजरात और विहार में आंदोलन गुजरात में जनवरी उन्निस सो चौभत्ता में भूखे लोगों द्वारा कि बेरोजगारों द्वारा कि छात्रों द्वारा कामगारों द्वारा कि महनाई के विरुद्ध में प्यापक जरांदोलन उठका हो उसके प्यापक परड़ा हुए इसी तरह मार्च 1974 में बिखार में एक अंदोलन सुपार उस्पूर्थ करण उठका हुए जिसमें अगवाई इवा वर्ग के हाथों में थी और इस दोर में बत्चों यह ध्राम रखना इवा वर्ग के लोगों ने जो इवा वर्ग के छात्र थे विश्विद्यानों के जो छात्र थे वी अंदोलन में कूदे और उन्होंने जैप्रकास नारायन के पास जाकर अनुरोध किया कि वे इस अंदोलन की बाग दोर को अपने हाथों में लें कि उन्होंने अहिंसा कांदोलन की बात कही जिसे छात्र ने स्विकार किया और तब जैप्रकास नारायन ने कि 1974 में जाकर आंदोलन की बाग दोर अपने हाथ में यह प्रिश्ट भूंत यह बोरा था देश में भ्यापा कांदोलन के लिए इसी तरह ने आए पालिका से संग्हाज बच्चो अनेग नाय पालिका के जो फैसले थे बिस सरकार के गुरुत है लोगी सरकार उन्हें सहमत थी क्योंकि सरकार अपनी प्रव्षप्ता जाए लेकिन न्याय पालिकाज शंतान को सबुच मांगते हुए केशवानंद भार्ती बराम भार्स्रंग के विवाद में 1973 में जो साथ और छे के बहुमत से एक संभिधान पीठ ने नेड़े दिया कि संभिधान के मूल धाचे में किसी रेश्टित में संसत परिवर्तन नहीं कर सकती कि अब पॉबर की सरकार कि इंद्रा सरकार को ये चीजें बहुत अच्छी नहीं लगी कि उन्होंने कि असाहमत होते फिर कि संभिधान में नया संस्वन करती है कि न्याले ने पुना उच्छावाय घोचित कर दिया यह जो न्याले के मद्ध और सरकार के मद्ध जो विवार्द चला कि उसने भी कि कहीं ना कहीं आपात का तो लागोने में महत्तों करी अब बच्चों आगे बढ़ते हैं आपात का की घूशा कि इसकी घूश्रा में कहीं ना कहीं 1975 में जो इंद्रा गाधी का निर्वाचन था जिसे इलाहवाद हाई पोर्ट ने उनके निर्वाचन को रद्ध घोशित कर दिया और उन्हें संसक्ती कारवाई में रोब लगाती है अब कि प्रिश्णियों था कि सरकार तो बहुमत में है नाले निर्वाचन रद्ध कर दिया अब क्या हो चुकी सत्ता का बहुत बड़ा होता है और उस स्थित में सत्ता में बने रहने का ही निड़े सरकार के सलाहकारों बाला स्रीमती गाधी को दिया गया यह निर्वाचन था रद्ध होना यह बहुत बड़ी घट्टा हुई जिसके विरुध पूरे विपत्च ने एक बार कुना विगुल हो और जेपी का जो आंदोलन हुआ और उग्र होता गया पूरे देश में व्याक् क्यों क्योंकि उसांदोलन ने बिहार और गुजरात के बाहर अपनी सीमाओं का विस्तार किया और इस देश का इवावर्ग हर जगास सामने आया क्योंकि जो सरकार की नीतियां थी चिसके कारण बेरोजगाली बढ़ी गणीभी बढ़ी थी जो आज फिक कारण थे उसके कारण भी जुब अविवाicie hard कि सरकारम नए पालिका के मंद्य विवाद ने घी का काम किया आग में और उसमें जो इंद्रा का निर्वाचन इंद्रागागी का निर्वाचन रद्ध किया वह धौशित किया अज़ाए लावाल हाइपूर द्वारा वह तो और मीद का मिद्ध का पत्थर सावित लेकिन ऐसी परिस्थित में बच्चों भारतिय लोगत्र के उपा कहीं ना कहीं संकत के बादल मरवाना प्रारंध हो गए उन संकत के बादलों की आहट नाम दोलनों से देखी जा सकती है जिसकी सुर्वात 1970 से हो चुकी थी उन स्थित्यों में इंद्रा गाधी ने अपने शलाकारों से सलाह लेते हुए यह नेड़े लिया कि देश में अनुछे 352 का उप्योग किया जाए बच्चों महात्पूर यह है कि अनुछे 352 क्या है अनुछे 352 में उसमें कहा गया था कि वाह याक्मर और आंत्रिक ससस्त्र विद्रो आंत्रिक विद्रो वा सांत की स्थित में इसका प्रियोग किया था कि इंद्रा गाधे ने इस अनुछेट का प्रियोग करते हुए पूरे देश में 25 जून 1915 तक को आपाक काल भुशित कर दिया बच्चों इस आपाक काल के लागू होने से अने चीजें उभर कर सामने आई जो लोगतंत के लिए एक सबक बंदेगी जी साथ हर पे आंत्रिक असान थी सब्द के आजहर पे जो लगाया गया था आपाक काल उसे बाद में सरकारों ने अनुभव करते हुए उस सब्द के अस्थान पे लिख दिया कि वाहे आक्रमड और आंत्रिक ससस्त्र विद्रोप थे कि ससस्त्र विद्रोप सत्र का प्रियोग कर दिया कि आधार पर ही आपाक काल लगाया जा सकता है क्योंकि इस तरह तो लोगतंत्र का गला कोई ही सरकार भूण सकती थी जो लोगतंत्रिक व्यवस्था पर संकर से दो सकता था जो इंद्रागाली ने 1975 में भारतिय लोगतंत्र के साथ एक खुला खेल खेला उसको रोकना भी जलूरी था इसलिए जो साभार पर 1975 में आपाक काल लगाया गया था बाद में उसे संसोधित कर दिया गया कि कुई सरकारें दुबारा भारतिय लोगतंत्रिक व्यवस्था पर संकर तुपन ना कर सके इस आपाक काल के परिराम क्या हुए उसे देखते हैं कि आपाक काल के परिए बच्चों हम अगले जो इसमें पहला आता है जो आपाक काल लगा इसके क्या-क्या परिगांब भी बच्चों कि पहला तो मौलिक अधिकारों पर अंकुस लग लिए हर तरह के अधिकारों पर सरकार ने अंकुस लगा दिया कि आपके अधिकारों के हनम में आप न्याले की शड़ने नहीं जा सकते चुकि यह जो आपाक काल लगाया गया था वह अनुछे 352 के तहट आंत्रिक असांती को आधार मानकर लगाया गया था कि इंदा सरकार को यह भान हुआ कि जो विद्रोही विपच्छी के नेतार वह विद्रोह करके देश में असांती फाला रहा है अराजक्ता का महुल इस पर चितने उन्होंने आपाक का लगा दिया कि दूसरा जो हुआ है वह राष्टिय सेवं सेवक्संग और जमाते इसलामें पर प्रतिबंध लगा दिया सरकार ने कहा यह दोनों संगठन सांपरदाइक्ता को बढ़ावा देकर अराजक्ता की स्थितुत्बंद कर रही है ऐसी स्थित में इन पर दोनों पर प्रतिबंध लगाया जाना उचित है इसके अलाना प्रेस की स्वतंत्रता प्रेस की याजादी पर भी प्रित्वन लगा दिया गया प्रेस जो निश्पत चभाव से सरकार की या लूचना करते थे या सरकार की कमियों को जनता के सम्हूं कुपत रखते थे सरकार ने उनका मुख भी बंद कर दिया कि वो सरकार के खिलाफ किसी भी तरह के ब्रामक या ब्यापक प्रचार ना कर सके और जन्मानस को आंदोलित ना कर सके था जनता को सच्चाहियों से रूबरू होने से रोगने का प्रयास किया गया कि प्रेश की आजादी पर प्रतिबंद लगा कर अगर आता है निवारत नजर्बंदी का ब्यापक इस्तेमाल किया यही वो कामून था जिस वे बिनाकारण बताए सरकार गिरफ्तार कर सकती थी किसी को और सरकार ने इसका बड़े व्यापक पायमाने पर इस्तेमाल किया विपच्छ के जितने भी नेता थे उन सब को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया और एक छात्र यांदोलन के जो नेता थे छात्र नेता उन्हें भी जेल में डाल दिया गया था इसके बाद विपच्छ के नेताओं को जेल भेजना निवारत निरोध के ताहत ही जो विपच्छ के प्रमुक्ष नेता थे सभी जेल में डाल दिये गए वो चाहे जाज वर्नाडेशों स्वर्गे लाग जो है अटल व्याई बाश पहीजी रहे हो लालो प्रसाद यादो मुल अच्छ के थे इन्हें जेल में डाल दिया गया सरकार अपने नाकामी को छिपाने के लिए ऐसा कदम उठा रही थी इसके बाद संसर्थ के कारेकार को बहार है इतना गाधी ने आपाप काल लागू करते हुए शंसर्थ का कारेकाल एक वरस के लिए बहार दिया साना में तहलोग तांत्रिक सरकार भारत में पांच साल की लेकिन जब आपाप काल लगा हो तो उस सित में संसर्थ के कारेकाल को बहायाग दा सकता है इंद्रा गाधी ने किसी का सहारा लेते हुए जो चुनाओ 1976 में होना चाहिए था उसके कारेकाल को एक साल और बढ़ा दिया तो इस तरह बच्चों ये भाग एक लोग तांत्रिक व्यवस्था के संकट का भाग एक समाप्त होता है अगले भाग में हम उन्हां मिलेंगे धन्यवाद झाल